स्टूडेंट्स हम लोग आ गए हैं अपने नए चैप्टर में। Yes, sexual reproduction in the flowering plant. Okay, पूरे कंप्लीट लेक्चर्स के लिए आपको डाउनलोड करना है neetpedia ऐप। टेस्ट के लिए आपको डाउनलोड करना है neetpedia app, Google Play Store पे आपको मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो आप मुझे व्हाट्सएप पे, इस नंबर पे हमारे व्हाट्सएप करिए eight four eight two zero seven eight four double zero, आपको लिंक इसका मिल जाएगा, ठीक है। और व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक आपको वहाँ पे मिल जाएगा। चलिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। यस स्टूडेंट्स, हमें जो पढ़ना है वो है sexual reproduction, sexual reproduction in flowering plant, sexual reproduction in the flowering plant. Now एक बात देखिए स्टूडेंट्स, आपने प्लांट किंगडम पढ़ रखा है, आपने प्लांट किंगडम पढ़ रखा है, प्लांट किंगडम में आपने पढ़ा है, क्या क्या पढ़ा है भैया बताइए जरा मुझे भी। क्लास 11 में एल्गी पढ़ा आपने, यस, ब्रायोफाइटा भी पढ़ा है, वेरी गुड, और बोलो ब्रायोफाइटा पढ़ा, फिर क्या पढ़ा, टेरिडोफाइटा पढ़ा, फिर क्या आता है जिम्नोस्पर्म, फिर इवोल्यूशन के बाद किसका आया, एंजियोस्पर्म। स्टूडेंट, स्टूडेंट एक बात आप ध्यान दीजिए, ये जो है flowering plant का मतलब क्या है, sexual reproduction in the flowering plant. ना flowering plant का मतलब क्या है, ये जो एंजियोस्पर्म जो है वही जो है क्या है आपका flowering plant है। Because, because angio word यहां पे इंडिकेट करता है फ्लावर को, और स्पर्म वर्ड इंडिकेट करता है यहां पे सीड को। यहां पे देखिए स्पर्म है, ये यहां पे इंडिकेट करता है सीड को। That means ऐसा, ऐसा ग्रुप, ऐसा ग्रुप जिसके अंदर फ्लावर भी हो सीड भी हो, उसको हम लोग यहां पे पढ़ेंगे, उसके में जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होगा उसको पढ़ेंगे। नाउ अगर प्लांट है, अगर स्टूडेंट्स प्लांट है, प्लांट है उसके अंदर, उसके अंदर दो चीजें होंगी। एक तो पॉसिबिलिटी है एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एक तो है एसेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस कर सकता है, दूसरा भाई साहब है sexual reproduction. Now, now, now यहां पे पॉइंट आप ध्यान दीजिए, यस एसेक्सुअल हो सकता है, जिसमें एसेक्सुअल हो, एसेक्सुअल होगा उसमें एक्चुअली नो गैमेट फॉर्मेशन, वहां गैमेट का फॉर्मेशन नहीं होगा, नो गैमेट फॉर्मेशन।
ना ही गैमेट का फॉर्मेशन होगा और ना ही फर्टिलाइजेशन होगा। समझ में आया? ना गैमेट का फॉर्मेशन होगा, ना ही फर्टिलाइजेशन होगा। मतलब एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होगा? ना ही मियोसिस होगा, ना ही फ्यूजन होगा। समझ में आया? सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वो रिप्रोडक्शन है जिसमें क्या होगा भाई साहब, गैमेट का फॉर्मेशन, गैमेट का फॉर्मेशन होगा एंड फ्यूजन होगा। That means fusion को हम लोग बोलते हैं फर्टिलाइजेशन। समझ में आया? गैमेट का यहाँ पे formation as well as fusion होगा, इसी को हम लोग बोलेंगे क्या? Sexual reproduction. Now sexual reproduction पढ़ने के पहले, पढ़ने के पहले आपको थोड़ा सा मॉर्फोलॉजी में जाना होगा, because, because flower आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि फ्लावर में ही सेक्स ऑर्गन पाया जाता है। नाउ आपकी क्लास 11 से मैं थोड़ा रिपीट करूं, फ्लावर का डेफिनेशन आपको बताऊं। यस, फ्लावर एक्चुअली है क्या? Now students, flower क्या रूट में होता है या सूट में होता है? यस, फ्लावर मेनली सूट में ही होता है, मोस्ट ऑफ the plant में सूट में ही होता है, ठीक है ना। एक बात बताइए, एक बात बताइए, फ्लावर तो है क्या? फ्लावर का डेफिनेशन क्या है? ठीक है ना, फ्लावर का डेफिनेशन पहले देखिए, उसके बाद उसको मैं एक्सप्लेन करता हूं। फ्लावर का डेफिनेशन है modified shoot, it is a modified shoot in which, in which nodes and internodes, nodes and internodes and internodes are condensed, in which nodes and internodes are condensed and, and, and leaves are, leaves are modified into, modified into floral whorl, floral whorls. समझ में आ रहा है भाई साहब? कुछ भी सर समझ में नहीं आ रहा, मैं भी समझाता हूं भाई। बोला है ये एक्चुअली सूट का मॉडिफिकेशन है। कैसा मॉडिफिकेशन भाई साहब, जरा ये देखिए, मान लीजिए ये सूट है। नाउ आपको पता है, आपको पता है सूट में, सूट में नोड्स और इंटरनोड्स होते हैं। बांस का पेड़ आपने देखा है, बम्बू का पेड़, उसमें आप क्लियर दिखता है नोड्स इंटरनोड्स। तो आपने देखा होगा इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से, इस तरह से नोड्स पाया जाता है, ठीक है। और जो बीच वाला स्पेस है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंटरनोड्स। तो ये स्पेस स्टूडेंट्स क्या हो गया, ये जो लाइन है उसको हम लोग बोलते हैं क्या, नोड्स। ये क्या हो गया, नोड्स, नोड्स। और इन दोनों के बीच में जो स्पेस है उसको हम लोग बोलते हैं इंटरनोड्स। अब बोलोगे सर ये एनसीईआरटी में नहीं दिया, भाई एनसीईआरटी में दिया हुआ, मॉर्फोलॉजी में पढ़ाया था आपको। थोड़ा सा बैक में जा रहा हूं प्लांट के, ठीक है, क्योंकि यहां से भी क्वेश्चन आपके बनते हैं लिंक करके। तो दो नोड्स के बीच में जो स्पेस है उसको हम लोग बोलते हैं इंटरनोड्स। नाउ अब यहीं पे, यहीं पे चारों तरफ इसके बर्ड्स पाया जाता है, बर्ड्स पाया जाएगा। तो इसी बर्ड से, इसी बर्ड से लीफ का फॉर्मेशन होता है, इसी बर्ड से लीफ का, लीफ का फॉर्मेशन होता है। ये देखिए, मतलब एक तरफ अगर नोट है तो उसके चारों तरफ लीफ का फॉर्मेशन हो जाएगा, ठीक है। नाउ ये क्या एक सर्कल बना लेगा, एक सर्कल बना लेगा, तो इसको हम लोग बोलेंगे स्टूडेंट्स क्या, whorl. That means circle nodes के चारों तरफ लीफ का फॉर्मेशन हो रहा है ना, तो इसको हम लोग बोलते हैं होर्ल, होर्ल, होर्ल। नाउ तो यहां आपको एक होर्ल दिख रहा है, यहां पे एक होर्ल दिख रहा है, फिर देखें, फिर देखें यहां पे भी उसी तरह बनेगा, ठीक है। फिर देखें यहां पे भी बन रहा है, और फिर जो है लास्ट, लास्ट, लास्ट नोड्स पे, लास्ट नोड्स पे भी, लास्ट नोड्स पे भी स्ट्रक्चर बना, ठीक है। नाउ, नाउ अब देखिए ये सूट था, ये क्या था, सूट था। नाउ इसको कंडेंस कर दो, इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, ऐसे कंप्रेस कर दे रहे हैं। नाउ अगर स्टूडेंट इसको हम लोग कंप्रेस करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए कुछ इस तरह से बनेगा। तो क्या बन गया भाई साहब, flower. That means nodes and internodes are condense, condensation हो गया है, और, और leaves are, leaves are modified into the floral whorl. ये क्या हो गया आपका, फ्लोरल होर्ल हो गया, फ्लोरल होर्ल हो गया। थोड़ा सा इस फ्लोरल होर्ल को हम लोग डिटेल में पढ़ते हैं, थोड़ा सा ऊपर आइए, ठीक है। नाउ, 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 नाउ ये देखिए, ये जो फर्स्ट, फर्स्ट होर्ल है स्टूडेंट्स, ये जो फर्स्ट होर्ल है जो कि ग्रीन कलर का है, उसको हम लोग बोलते हैं कैलिक्स, उसको हम लोग बोलते हैं कैलिक्स। नाउ ये जो है कलर्ड फूड जो है उसको हम लोग बोलते हैं कोरोला, देखो कलर का स्पेलिंग किससे मैच कर रहा है, इससे मैच कर रहा है ना। That means Corolla जो होगा वो ब्राइटली कलर्ड होगा। कई बार कंफ्यूजन होता है भाई साहब दोनों में, तो कोरोला जो होता है वो ब्राइटली कलर्ड होता है। यहाँ तक समझ में आया ना? एक चीज देखिए, एक चीज देखिए, उसके ऊपर जो है, उसके ऊपर जो है, इसको हम लोग बोलते हैं एंड्रोइशियम। क्या बोलेंगे इसको? एंड्रोइशियम। और जो एकदम सेंटर में है उसको हम लोग बोलते हैं गाइनोशियम। जो एकदम सेंटर में है उसको हम लोग बोलते हैं गाइनोशियम। Now students देखिए, ये देखिए, ये देखिए, फर्स्ट, फर्स्ट, फर्स्ट नोड से, फर्स्ट नोड से कौन आया? कैलिक्स। सेकेंड नोड से कौन आया? कोरोला। थर्ड नोड से कौन आया? एंड्रोशियम। फोर्थ से कौन आया? गाइनोशियम। तो यार ये क्वेश्चन पूछता है, पहले नोड से कौन आया, सेकेंड नोड से कौन आया, थर्ड नोड से कौन आया, फोर्थ नोड से कौन आया, ये एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो देखिए, तो, तो देखिए कैलिक्स कहाँ से आता है भाई साहब? फर्स्ट नोड से, फ्रॉम the first node, या इसको आप फर्स्ट फ्लोरल होर्ल बोल देते हैं, फर्स्ट फ्लोरल होर्ल बोल देते हैं। ना इसका कलर देखें, ये ग्रीन इन कलर होता है। कैसा होगा? Green in colour. Calyx का कलर ग्रीन होता है, ठीक है, ग्रीन होता है। That means, that means यहाँ पे पिगमेंट्स हो सकता है क्लोरोफिल का, ठीक है, हो सकता है, क्या होता ही है भाई, ये यहाँ पे कैलिक्स के पास पिगमेंट्स होता है क्लोरोफिल का, इसीलिए ग्रीन कलर होता है। नाउ एक चीज देखिए, ये कैलिक्स जो है, कैलिक्स जो है पूरे होर्ल का नाम है। कैलिक्स का जो है वो पूरा होर्ल जो है उसको हम लोग क्या बोलते हैं? कैलिक्स, ठीक है। ये पूरे होर्ल को ग्रीन कलर का जितना है, तो उसका यूनिट जो होगा, उसका जो यूनिट होगा स्टूडेंट्स, उसको हम लोग बोलते हैं सेपल्स। उसके यूनिट को हम लोग बोलते हैं क्या? सेपल्स। नाउ एक चीज और देखिए, एक चीज देखिए, एक चीज देखिए, यहाँ पे कैसा है ये? ग्रीन कलर है। That means इसका काम क्या होगा, इसका काम क्या होगा? It provides the protection to the flower in the bud condition. आपने अगर फूल को देखा होगा कली की स्टेज में, उस समय कैलिक्स क्या किए रहता है? कोरोला को कवर किए रहता है। That means it provide, it provide protection to the flower in bud stage. So इसका काम होगा provide protection, protection to flower, to flower in bud stage. हर एक पॉइंट जितना भी आपको मैं बता रहा हूं वो एग्जाम में आपके क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है ना। और एक चीज देखिए, अगर ग्रीन कलर है तो ये फोटोसिंथेसिस भी परफॉर्म करेगा। यस, it performs photosynthesis और फूड का प्रोवाइड करा सकता है, ठीक है। तो ये हो गया कैलिक्स के बारे में, ठीक है। आपको इतना पॉइंट्स जरूर याद रखना है, ठीक है, क्योंकि मैं बता रहा हूं ये सारे चीज क्वेश्चंस पूछे जाएंगे नाउ। अब क्वेश्चंस कहां कहां से बनेंगे वो भी मैं बताऊंगा, ठीक है। एनसीईआरटी को मैं आपको इस तरह से पढ़ाऊंगा कि आप खुद क्वेश्चन फ्रेम कर सकते हो, आपको हर एक पॉइंट को जान लेना होगा एग्जामिनर क्वेश्चन कहां कहां से फ्रेम कर सकता है, ठीक है। उस तरह से आपको एनसीईआरटी को पढ़ना है। नाउ कोरोला में देखिए, यहाँ पे ट्रिक याद करना है, कलर का स्पेलिंग किससे मैच कर रहा है भैया, बहुत ज्यादा मैचिंग इससे है, तो ये क्या होगा, ये क्या होगा, ये क्या होगा? Yes, corolla are brightly coloured. क्या होगा? ये ब्राइटली कलर्ड होगा। गुलाब में कैसा होता है? रेड होता है सर, पिंक भी होता है सर, व्हाइट भी होता है, हाँ भाई होता तो है। ये कैसा होता है? ब्राइटली कलर्ड, ब्लैक गुलाब भी होता है भाई साहब। तो ये क्या होता है? ब्राइटली कलर्ड होता है। नाउ, नाउ इसका यूनिट जो होगा, यूनिट जो होगा उसको हम लोग बोलते हैं पेटल्स, ठीक है। गाना सुने हो ना, पंखुड़िया गुलाब की, ठीक है। तो पंखुड़ी जो होता है, पेटल्स जो होता है, वो किसका यूनिट होगा? कोरोला का। यूनिट पेटल्स, इसका यूनिट क्या हो जाएगा? पेटल्स, ठीक है। पेटल्स जो होता है वो कैसा होता है? ब्राइटली कलर्ड। और पूरे होर्ल का अगर नाम पूछा जाएगा तो कोरोला होगा, पूरे होर्ल का नाम अगर पूछा जाएगा तो कोरोला होगा। ईच एंड एवरी कंसेप्ट आप क्लियर करके रखिए भाई साहब। चले, ये हो गया। नाउ ये ब्राइटली कलर्ड है, अट्रैक्टिव है। कैसा है? अट्रैक्टिव है। तो किसको अट्रैक्ट करेगा? गर्लफ्रेंड को? जी नहीं यार, ये अट्रैक्ट्स इंसेक्ट्स, वो तो आप करते हो फ्ला देके। Attracts insects for pollination, attracts insects for pollination. Brightly coloured होगा, एकदम लालच देगा, इंसेक्ट्स को अट्रैक्ट करेगा, attracts the insect for the purpose of pollination. समझ में आया? नाउ, नाउ ये देखिए, ये एंड्रोइशियम और गाइनोशियम, ये दोनों, ये दोनों रिप्रोडक्टिव होर्ल है। यस, कैसा होर्ल है बोलिए? These are the reproductive, these are the reproductive whorl. ये कैसा होर्ल है भाई साहब? रिप्रोडक्टिव होर्ल है। Now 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 एक चीज आप ध्यान दीजिए, ये जो रिप्रोडक्टिव होर्ल है, ये रिप्रोडक्टिव होर्ल है, that means ये रिप्रोडक्शन करेगा, that means ये गैमेट का फॉर्मेशन करवाएगा, that means यहाँ पे फर्टिलाइजेशन होगा, that means यहाँ से नए बच्चे का जन्म होगा। That means ये बोल सकते हैं इनका रहना बहुत जरूरी है। ये अट्रैक्शन का, फ्लावर का, ये हो या ना हो फर्क नहीं पड़ता, अगर होता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर ये होते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं होते हैं तो भी चल जाएगा। समझ में आया? पहले प्रपोज पे गुलाब गुलाब पुराने जमाने में थोड़ी होता था यार, नहीं होगा तो भी चल गया, ठीक है। तो ये देखो इनका होना जरूरी है क्योंकि ये रिप्रोडक्टिव होर्ल है, ये रिप्रोडक्शन में काम आएँगे, लेकिन इनका होना जरूरी नहीं है। इसीलिए, इसीलिए स्टूडेंट्स इनको हम लोग बोलते हैं एसेंशियल होर्ल, एसेंशियल होर्ल। अरे भाई साहब तब इसको क्या करेंगे सर, नॉन एसेंशियल क्या? अरे गधे हो क्या, थोड़ा बहुत तो काम कर रहा है बेचारा, इसलिए इनको नाम दे दिया गया है accessory whorl. Yes, accessory whorl. थोड़ा तो सहायता करेंगे, फोर्टीन फेब में तो काम आएँगे, ठीक है। इनका काम हो गया क्या, फोर्टीन फेब यार आपके लिए होता है, इनके लिए अट्रैक्ट करते हैं इंसेक्ट्स को पॉलिनेशन के लिए, ठीक है। एसेसरी होर्ल है, ठीक है, इनको हेल्प कर रहा है, आपको हेल्प कर रहा है, इसलिए नहीं इनका नाम एसेसरी रखा गया, इनको हेल्प कर रहा है इसलिए एसेसरी नाम रखा गया है, ठीक है। चलिए अच्छा ये सब टॉपिक पे आइए, एकदम टॉपिक पे ही आता हूँ भाई, तुम्हारा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। ये देखो एंड्रोइशियम और गाइनोशियम। गाइनोशियम देखिए, गाइनो वर्ड, गाइनो वर्ड कुछ कहता है, आप लोग तो सब डॉक्टर एक्सपीरियंस हो सर, आप भी हो, मैं ऑलरेडी हूं यार। तो गाइनो जो है, गाइनो जो है वो लेडी डॉक्टर है, फीमेल डिजीजेस से जो एक्सपर्ट होते हैं, जो बच्चे की डिलीवरी करवाते हैं, that means female, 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 female. ये गाइनो वर्ड का मतलब क्या होता है? फीमेल होता है, जी हाँ सर। और फीमेल वाले होल को क्या कहेंगे? गाइनोशियम होगा, ठीक है। That means, that means this is the female reproductive, female reproductive whorl. ये कैसा होर्ल है? फीमेल रिप्रोडक्टिव होर्ल है। और एक चीज आप ध्यान दीजिए, सबका यूनिट बता दिया, इसका यूनिट क्या होगा? इसके यूनिट को हम लोग बोलते हैं पिस्टिल, या आप इसको बोल सकते हैं कार्पेल, पिस्टिल बोल सकते हैं या कार्पेल बोल सकते हैं, ठीक है। ये क्या है? फीमेल रिप्रोडक्टिव होर्ल है, फीमेल रिप्रोडक्टिव होर्ल है। नाउ चलिए, अब बच गया कौन? Andro, androgen, male sex hormone. Andro का मतलब सर मेल होता है, आप तो तेज हो गए, तो क्या हो गया? एंड्रोशियम मतलब क्या हो गया? मेल reproductive, male reproductive whorl, और इसके यूनिट होगा, यूनिट होगा एक को सबको मिला के हम लोग बोलेंगे क्या, एंड्रोशियम। यूनिट जो होता है इसका उसको हम लोग बोलते हैं स्टामिन। क्या बोलते हैं? स्टामिन। अभी सबका स्ट्रक्चर हम डिटेल में देखेंगे, ठीक है। इसको हम लोग बोलेंगे क्या? स्टामिन। अब देखिए क्वेश्चन कहां कहां से आपसे पूछे जाएगा, ठीक है, आ जाते हैं, ठीक है। कितने एमसीक्यूज यहाँ पे आपके बन रहे हैं। फ्लावर क्या है? मॉडिफाइड सूट है। क्या मॉडिफाइड रूट है? यस, मॉडिफाइड सूट है। एक एमसीक्यू बना। कितने नोड्स इंटरनोड्स होते हैं? यस, चार नोड्स होते हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन, पहले नोड से कौन राइज होता है? कैलिक्स। तीसरा, चौथा क्वेश्चन, सेकंड होल से कौन आता है? थर्ड होल से कौन आता है? एंड्रोशियम। फोर्थ होल से कौन आता है? गाइनोशियम। इस तरह से क्वेश्चन बनते जाएंगे, ठीक है। चलिए अभी तक जो आपको मैंने पढ़ाया सब एक बार हम लोग रिपीट कर लेते हैं, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। यस, आपको मैंने पढ़ाया क्या? Sexual reproduction in the flowering plant. Yes, algae, bryophyta, pteridophyta, gymnosperm, angiosperm में से हम लोग किसको पढ़ रहे हैं? कई बार क्वेश्चंस में flowering plant को रिप्लेस कर सकता है आपको मूर्ख बनाने के लिए क्या? एंजियोस्पर्म, लेकिन आप मूर्ख बनना मत, ठीक है। एंजियोस्पर्म मतलब flowering plant, ठीक है ना। फिर प्लांट में दोनों टाइप का प्रोडक्शन होता है, सेक्सुअल और एसेक्सुअल। Now sexual जो होता है हम पढ़ने वाले हैं, सेक्सुअल हम लोग ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। एसेक्सुअल में क्या? गैमेट का फॉर्मेशन फ्यूजन नहीं होगा, लेकिन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्या होगा? गैमेट का फॉर्मेशन भी होगा और गैमेट का फ्यूजन भी होगा। Now flower की बात कर रहे हैं, फ्लावर की बात कर रहे हैं। यस, फ्लावर स्टूडेंट्स क्या है? मॉडिफाइड सूट है जिसमें नोड्स और इंटरनोड्स कंडेंस है and leaves are modified into the floral whorl. पूरा फ्लोरल होर्ल मॉडिफाई हो गया है। Now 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 यहाँ पे देखिए, ये मैंने आपको बनाया है क्या, बहुत सारा बहुत सारा बहुत सारा क्या नोड्स और इंटरनोड्स। कितने नोड्स है? चार नोड्स है। पहले से कौन आया, राइज हुआ, कैलिक्स हुआ, दूसरे से कौन हुआ, कोरोला हुआ, तीसरे से कौन हुआ, एंड्रोशियम हुआ, चौथे से कौन होगा, बोलिए फटाफट, गाइनोशियम होगा। मेरे साथ बोलिए, गाइनोशियम होगा, ठीक है। पहले नोड से कैलिक्स आया, उसका कलर कैसा होगा, ग्रीन, ग्रीन होगा, परफॉर्म करेगा फोटोसिंथेसिस, प्रोवाइड करेगा फूड और बर्ड को प्रोटेक्शन देगा। समझ में आया? सेकंड होल की बात करते हैं, कोरोला। कोरोला जो होता है वो कलर्ड होता है। कलर का स्पेलिंग किससे मैच कर रहा है? कोरोला से। कोरोला कैसा होगा? कलर होगा। कलर होगा तो क्या होगा? अट्रैक्ट करेगा। अट्रैक्ट किसको करेगा? इंसेक्ट को। किस लिए अट्रैक्ट करेगा? For the purpose of pollination. बोलिए मेरे साथ, for the purpose of pollination. और एक बात देखिए, ये ब्राइटली कलर्ड है और इसके यूनिट का नाम है पेटल्स, पंखुड़िया गुलाब की, गाना याद आ रहा है नाउ। अब थर्ड होल और फोर्थ होल काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये रिप्रोडक्शन करवाएंगे, बच्चे का जन्म होगा। सर यहाँ बच्चे का जन्म होता है, ह्यूमन थोड़ी है भाई। यहाँ पे सीड का फॉर्मेशन होगा, उस सीड को आप मिट्टी में डालोगे, उससे नया प्लांट बनेगा, ठीक है। तो that means ये रिप्रोडक्शन में करवाएंगे, ये रिप्रोडक्टिव होल हैं, कैसे हो रहा है रिप्रोडक्टिव, ये बहुत जरूरी है, इनका होना बहुत जरूरी है। लेकिन ये क्या है?
सर ये जरूरी नहीं है, लेकिन ये सहायक है। So it is called as what, accessory whorl. और ये दोनों होल को हम लोग एसेंशियल होल बोलते हैं। एंड्रोशियम जो होता है मेल रिप्रोडक्टिव होल होता है, उसका यूनिट एंड्रो मतलब मेल, उसके यूनिट को हम लोग स्टामिन बोलते हैं। फिर गाइनोशियम जो है, गाइनोशियम जो है, गाइनोशियम जो है वो फीमेल रिप्रोडक्टिव होल है, गाइनो, गाइनो, गायनेकोलॉजिस्ट फीमेल। चलें सर बहुत तेज पढ़ा रहे हैं यार, अरे यार थोड़ा तो तेज चलो मेरे साथ। नाउ देखिए आपके मॉर्फोलॉजी वाले चैप्टर में एक चीज और दिया हुआ है, अगर ये, ये कौन, सेपल्स और पेटल्स, कैलिक्स और कोलोरा दोनों सेम कलर के हों, सेम कलर, दोनों का कलर सेम हो तो क्या कहेंगे उस समय, उस समय उसको हम लोग बोलते हैं, एक वर्ड आता है पेरियांथ। उस समय इसके लिए हम लोग एक वर्ड यूज करते हैं, यस, उसको बोल देते हैं पेरियांथ। नाउ अब पेरियांथ हो गया तो यूनिट कौन होगा, यूनिट हो जाता है टेपल्स। यूनिट का नाम होता है टेपल्स, टेपल्स। Now, now एक बात देखिए, अगर, अगर, अगर ये पेरियांथ जो है, पेरियांथ अगर ग्रीन कलर का हुआ, उसको हम लोग बोलेंगे सेपलॉइड, सेपल के जैसा दिखने वाला सेपलॉइड पेरियांथ, सेपलॉइड पेरियांथ। अगर वो कलरफुल हुआ, कलर हुआ, कलरफुल हुआ, उसको हम लोग बोलेंगे पेटलॉइड पेरियांथ, उसको क्या बोलेंगे, पेटलॉइड पेरियांथ। चलिए जरा हम एनसीईआरटी का आपको डायग्राम आपको दिखा देते हैं जो आपकी बुक में दिया हुआ है। यस यस स्टूडेंट्स, ये फ्लावर है, आपको लेबलिंग के लिए आ सकता है। चलिए ये देखिए, ये जो स्ट्रक्चर है, ये जो क्वीन जैसा है, जो ये बीच में स्ट्रक्चर है, इसको हम लोग बोलते हैं पिस्टिल, या इसको आप लोग बोल सकते हो कार्पेल। ठीक है, इस कार्पेल का, इस कार्पेल का, इस कार्पेल का तीन पार्ट होता है। यस, एक मिनट, now ये देखिए, ये जो है इसका तीन पार्ट होता है, इसका तीन पार्ट होता है। ये ऊपर वाला पार्ट जो होता है इसको हम लोग बोलते हैं स्टिग्मा, स्टिग्मा, इस पिस्टिल का तीन पार्ट होता है स्टिग्मा। और ये जो बीच वाला एरिया है इसको हम लोग बोलते हैं स्टाइल, और ये अंदर जो मटके जैसा स्ट्रक्चर है इसको हम लोग बोलते हैं ओवरी, यहाँ पे लिखा हुआ है। यस, स्टिग्मा स्टाइल ओवरी किसके पार्ट है, पिस्टिल के पार्ट है या कार्पल के पार्ट है। ठीक है, ये देखो, ये देखो, ये जो लटका हुआ है, यस, ये लटका हुआ पोर्शन जो है इसको हम लोग बोलते हैं स्टूडेंट्स क्या? सेपल्स। सर कैलिक्स के लिए तो बोलते हैं, अरे सारे सेपल्स को मिला के, सारे सेपल्स को मिला के हम लोग बोलेंगे क्या? होर जो होके हो जाएगा कैलिक्स। नाउ ये देखें पंखुड़िया गुलाब की, ये जो कलरफुल है, ये जो कलरफुल है उसको हम लोग बोलते हैं क्या? उसको हम लोग जो बोलते हैं क्या? यस, कोरोला। अब देखिए इसका यूनिट दिया होगा यहीं पे, यस, इसको हम लोग बोलते हैं क्या? पेटल्स। ठीक है, अब देखिए, अब देखिए ये एक स्ट्रक्चर रह गया, कौन सा? ये वाला ना। इसको अगर बाहर निकालो देखोगे इस तरह से ये स्ट्रक्चर है। ठीक है, तो इसको हम लोग बोलते हैं एंथर, जो इसका सर है उसको हम लोग बोलते हैं एंथर, और इसको हम लोग बोलते हैं क्या? फिलामेंट। और पूरे स्ट्रक्चर को हम लोग बोलते हैं क्या? स्टामेन। और सारे स्टामेन को, सारे स्टामेन को मिला के हम लोग क्या बोलेंगे? एंड्रोइशियम। सारे पिस्टल को मिला के क्या बोलेंगे? गाइनोइशियम। ठीक।